हालो १ेक्ड पेटरोल ाल्ट टाइमिंग डाइग्राम जोई शूुुुू तो तियोररेटिकल वाल्ट टाइमिंग डाइब्राम जोई तो काई कार इतनो व большое नो वाल्ट टाइमिंग डाइग्राम जोई शु। तो theoretical वाल्टैमिंग डाइग्राम जोई तो कई कार इतना व्यच्त वाल्टााइमिंग डाइग्राम इटले सूं। इनलेट औन ऐग्जोस््ट वाल्ब छेचे ए वाल्ब क्या रे ओपन थाय छे एक्षोस्ट वाल छे अग्जोस्ट वाल वां थी अंदर कमशन थाई लिए प्रॉडक्ट होई छे जमके होट गेस इस ने बदोई चे ते आई थी आउटपुट थाई छे बराबर तो आ Inlet वाल आने Exhaust वाल अलग अलग क्रेंक नी पोजिशन पर अलग अलग रिते Open अने Close थता होई छे तो ते किटली डिग्री माटे Open थाई चे? किटली डिग्री माटे Close थाई छे ती वाल टाइमिंग डायाग्राम माँ दर्साह मावें छे तो wall timing diagram मा जो है तो inlet wall जहरे piston स्टॉप डेड़ सेंटर पर होई छे और अब डेड़ सेंटर पचैप नीचे तरफ जवानी जहरे try करे छे तो नीचे तरफ जाए छे त्यारे inlet wall open थाए छे और अब जहरे bottom dead center पर आवी जाए छे piston त्यारे inlet wall close थे जाए छे डंखाशन प्रिंज लुट नेजरे बवल बन्ने डंघ वर्वार परुष प्रोष इंड द्रक्राइट बिलग जाए अरेटेट अंप डंडर क्लोस जोई अहीं कॉम्परेशन तो क्विल खत्म थाए जेंगा पचि इना फोरी स्पार्क थां जे जड़ीर ठबिशन टॉब थे सेंटर पर आवेचे त्यहे ढुए श्पारक थाए चहे खंबशंठधाई चे कंबशंठधिया पची एक्सelnात स्टार्ट मौ मेट अलश होई छहे अन्यक्समान्हीं कि can跑 मैंुट के किया को पी के रिशीन नंसीओ पेसित न गणिपन पry उपजीशा आएहूथ का अगुप का चंग रिज़्म पूम जत चतों के गधोस्ट वाल ओपन पर भीुप सींवभ पॽ्हा सेंटर पर छी तोप डेर्ट चांट पर जसे द्युजरत प्पेस्टन आवरी एक्जोर्स बाल ओपन था आ डेक्रणमा जोई कई ऐच पीश्टन टॉब एक्जोर्स सेंटर पर आये गोई त्युलर्ड आ थारे इंपल एक्जोर्स बाल ओपन तॉदु वाल ओपन ख्लोज थाई छे परन्तु रियल साइकल जे छे एक्चुवल साइकल छे तेनी अंदर आपड़ो जे इनलेट वाल ओपन थाई छे ए एक्जेट टॉप डेड सेंटर उपडर नधी थतो परन्तु अमुक एंगल उपडर थाई छे मिन्स्ट के पिस्टन टॉप डेड सेंटर पर पहुचे तेना पहला जे आज इनलेट वाल छे ए ओपन थाई जाई छे एना माटेनू रिजन्स आपड़े जोई ए तो जहरे पन पिस्टन जे ए टॉप डेड सेंटर पर पहुचवानी टैयारी मा होई छे तेना पहला जे इनले आ होई तो तेनी उपपर अहीं जे चे ते क्लियरस वाल्यूम रहे लोई चे जो एकजेट में टॉप डेट सेंटर उपर जो इनलेट वाल ने ओपन कर सो तो टे टाइम में एकजेट टॉप डेट सेंटर पर एग्जोस्ट वाल जे चे एकलोज थाई गेलो चे तो सुथासे आ तो तमारू जे पैट्रोल अने एयर नूँ मिक्शेर आवसे ते एयर नूँ मिक्शेर अहीं जे अल्रेडी कंबर्शन प्रोड़क्त रह ली छे तेना द्वारा डाइल्यूट ठाई जाए मिन्स के बदू मिक्शिंग थाई जाए अने जे येटलो पावर तमने आउट्पुट मा मड़ो जो येटलो पावर तमने आउट्पुट मा मड़े नहीं तो तेना माटे एक अलगज अरेजमेंट करवा मावे के तमार इनलेट वाल छे तेने पहला ज खोली देवा मावे अभी केटला डिगरी पहला खोल वा मावे तो आसरे पाँच थी पंड़र डिगरी पैला इनलेट वाल टॉपडेड जी नाती शूंत से के अहीं ती जे फ्रेश एर आव से ते फ्रेश एर आ बद्धा चार्जीस ने एक्जोस्ट वाल माथी धक्कों मारीने बाढ़ य ने भाप करे देmmर माटे सिंट्व साथ आ लिएवं तो थोते सबुत तो देल ऊपने और 6 के और रएकशेट को आका ब करें माहे तेके सबुल साथे अक्या पर बन फंकरें यहीं आँठी 10 डिग्री मीन्स के एक्सोस वालनों एंगल हूं तम ने काऊं तो आ एंगल जे छे ए आँठी 10 डिग्री टॉप डेंड सेंटर पची क्लोज करवा मा आवे तो अमुक समय माते तमें ही जोई शक्षो के बन्नेव जे वाल छे ए ओपन रहे शे अने आज ए प्रोसेस मा आटे ओपन राखवा मा आवे छे ए प्रोसेस ने स्केवेंजिंग प्रोसेस के वामा आवे कई प्रोसेस के वामा आवे स्केवेंजिंग जे प्रोसेस चे टेना माटे आब ने वाल एक की साथे एकज टाई में ओपन राखवा मा आवे के जे थी जे नवा चार्ज आवी रह डगली ने clearance वॉल्यूम इंदर ढगलो तयेला छे तेने बहा धक्कवा मारी ने भार काडी धेशे तो विजेक scavenging process छे इस जन्रेली किटला डिगरी माते होई छे तो scavenging process नी डिगरी आप्णे जोए तो आठ ने 5-3 डिगरी आनो 8 ले लिए और आनो 5 ले लिए तो 3 डिगरी अथवा आनो 15 अने 10 ले लिए तो 25 डिगरी तो 13 थी 25 डिगरी माटे स्केवेंजिंग प्रोशेस जनराली थती होई छे जो अवाल टाइमिंग ये डायग्राम छे अलग अलग स्पीड माटे अलग अलग होई छे एकदम स्लो स्पीड होई तो तेना माटे स्केवेंजिंग प्रोशेस 30 डिगरी जे भी होई छे अत्वा एकदम हाई स्पीड होई तो तेमना माटे जे स्केवेंजिंग प्रोशेस जे छे ए वधारे राखवी पड़े मिन्स के वधारे टाइम शूदी तमारे वाल उपन राखवा पड़े किम के बदू स्पीड मा थाई छेने एटले थोड़ो टाइम वधार आप ओड़े तो हवे आपड़े इनलेट वाल नए एगजोस वाल क्या रे ओपन थाई क्या रे क्लोज था इकला डिग्री बेला ओपन थाई कितला डिग्री पची दूज थाई यह अपड़े आई जोही ली दू अबं लगे ए शफेल न लगेशस न जू has अपर दो खेल्ड में बिटेस जो एध भी जेप्रीक है चैना पाचेनों पण एक रिजन्ट चे परन तु पहला जोई लेके किटला डिगरी शुधी होई चैंस को आपके आपनों सक्षन स्ट्रॉक चेंनलीट षट्रॉक दो लेट कलको चमिनल Jen खेंटर टीम ऑनलोल कॉर्फें और राज में लिच्छें मा जाव शे जनरली आग एक्जाम मा पूछाई छे गणी बदिवार आर्टी ओनी एक्जाम मा के इनलेट वाल केला डिगरी माटे ओपन रहे छे तो 210 ती बच्छो तीस दीगरी माटे ओपन रहे छे 25 केवेंजिंग प्रोसेश एडले के केटला डिगरी माटे तम्हारा जे बन इनलेट वाल क्लोसेश 25 दिगरी बोटम डेड़ सेंटर बोटम डेड़ सेंटर ते 25 ती 50 दिगरी अप्टर जे इनलेट वाल छे एक्लोस थाई छे अनने इनलेट वाल रिमेन ओपन प्र तो 2 20 to 30 डिगरी हवे इनलेट वाल आटलो लेट क्लोज करवानू कारण शुँ तो ए लेट क्लोज करवानू कारण हुँ तम नहीं बताओ इनलेट वाल लेट क्लोज करवानों काराण ए छे के तमें जारे पिस्टन मा आजे सिलिंडर छे तेमा जे पिस्टन नीचे नी तरफ मुव करतो होई तो इनर्सियानी इफेक्ट आवे छे नीचे नी तरफ मुव करे तो गेस इनलेट ठवानों चालू थसे बराबर हवे इनलेट ठवानों चालू थसे अने एक्जेट अमें जो आब ओटम डेड सेंटर पर जो क्लोज करी देशो तो पूर्ता प्रमाण मा जे एड छे ए अंदर आवसे नहीं अने तमारी जे वॉल्योमेट्रिक एफिशेंसी छे ए गटी जेशे जेब के तमें कोई वस्तू अथवा कुचा धारों самый ऐर ने जmäन रावसे है अवह मोमंटम यह नहीं canım क्यिस एम्न्योमेट्रिक और णोचें से एुट मैरी म॥े यूस करवो हूआ आवीगिए ऑहिय नहीं तो आव हावा पर्न तु व्यंदर आनि अंदर आज एक्षा अंदर आवीशक्ये ठोड़ी वधार एर अने आज इफेक्टचे थोड़ी वदारे air अंदर लेवानी अथ्वा जे air नुँ momentum छे ने यूस करवानी जे effect छे तेने ram effect केवाई कई effect केवाई ram effect आ जे ram effect छे ए effect नो use करवाँ माते आपटे जे inlet वाल छे एने थोड़ा degree 5 क्लोज करिये छे अने ए degree 25 ती 50 degree होई छे बराबर तो इनलेट वाल थोड़ा डिगरी पची क्लोज के वनों रिजन छे के रैम इफेक्ट हवे बीजो ट्रोक आपड़े जोए ते तो इजीली तमें समझी सको छो जे एक बीजो स्ट्रोक छे एक कमप्रेशन स्ट्रोक छे कयो आजे ब्लू कलर नी लाइन थी दर्साइब हो छे एक कमप्रेशन स्ट्रोक छे ब्लू कलर नी लाइन वाड़ो जे आकको स्ट्रोक छे कमप्रेशन स्ट्रोक छे कमप्रेशन स्ट्रोक मासूं होई बनने वाल क्लोजज होई छे एक्जोस्ट अने इनलेट बनने वाल क्लोजर्ज होई छे कॉंप्रेशन स्ट्रोक ज्या 150 ती 155 डिग्री सुधी थाई छे जनरल या एक्जाम मा पूत्ता ना थी पच्छी ब्लेक करना नी जे लाइन छे एक्जोस्ट हो एक्सट्रोक छें मिंस कहीश पार्क थेयों था सपार्क थाय छे पच्छी जे एक्सा ब्सट्रोक नी एक्सट्रोक थो onu चालू थसे अन्य 45 तक ब्सट्री दिग्री ऑ Mitch थी ऐा ही शुदी एग्जोस्ट वाल उपन नियुक्त था हए त्याहा ऑडुर रहे चैना अपनक मन, बुस्टाइज पॉटला उपन रखेलु अधिचिंस थविए еघ्जोस्ट वाल छे पालुनिछहने आलो के ईक्ञ डिण बॉटम 이제 अर्फ करता पहला जो पन करी नहीं दिवा मा एवे चें बोटम 15 से करता क्यों डीगरी पेला उपन और मा आवे चें तो 55 डीगरी पल बा बोटम डेड़ सेंटर बोटम डेड़ सेंटर करता पेला ज एक्जोस्ट वाल ओपन करी देवा माँ आज आज एक्जोस्ट वाल आपणे ओपन करियो बराबर एक्जोस्ट वाल एक्जोस्ट वाल ओपन आटला डिक्री बीफोर करियो एनू रिजन शू तो तम्हें जो एक्ज प्रोडक्ट जे जन्रेट ठाई चे अंदर तेने बाहर काड़वां माटे फरी थी तमार एनरजी खर्च करवी पड़ से बराबर अवे एनरजी जो ओछी खर्च करवी होई तो आझे अहीं जे प्रेशर प्रोडूट्स थे युकम अंदर मयान एक साटख से अगजोस्ट अथा ने परड़ खर्च ने जसे बाहर कारी नाख होई औने एक साट ग्यों प्रॉक 2 फारोा थे अरजी ह फी अटला डिगरी पेलला खोली देवा माँ आवे छे किटला डिगरी पंचाउंती पीस्तारिश डिगरी बीफोर बोटम डेड सेंटर खोली देवा माँ आवे छे अवे आपडू जे आजे आखी वालु टाइमिंग डायाग्राम जो यो ए स्पार्क इगनीशन एंजीन नो जो उब ओडे आटला डिगरी पैला तमाहरे स्पार्क करवानी जरूर शा माटे पड़ी तो आपड़े जो यो योई नत्यु तो आपड़े ख़बर छे के आपड़े स्पार्क करिये अहीं जो तम्हें एट इंसेंस टेन या स्पार्क करियो तो यह उत अच्छेद ना थी के स्पार्क करियो ले तरह तज आखु सर्गिज जैसे बद्धुज यह उन अथी होतु तम्हें स्पार्क करो छो पची थोड़ो टाइम ले से जमके 0.005 शेकंड आटलो टाइम तो ले अखु सडगवा माटे तो तेना माटे आपने आज एगनीशन छे एटले के स्पार्क तेनु स्टार्टिंग टॉप देड सेंटर करता पहला ज करूप अन्य ते 40-30 डिग्री पहला ज आपने स्टार्ट करूप पर छे औनि आज आपने पहला ज स्टार्ट करिये छे लेग शुँके वाए इगनीशन लेग मिन्स के इगनीशन लेग एले असडगावा माल सडगवाने जाके प्रोशेस्तवामाँ जे लेक थाई चे तो लेके मौडू थाई छे ते मौडू ने आपने अपने इपने स्ट करवा माटे 40-30 डिग्री बीफोर आपने स्पार्क आ तो तोथमाँ जे कम्बशन नी प्रोशेस्स न थारो के न बिश्टन नहीे चे तो तो पिॶ्टन जा रही अहीं एकदम टॉप डेट सेंटर पर आवो से त्यार है आज अंडर नूँ जे आखु जे पैट्रोल से ने एर रतू एक अंप्लेटली कमबस थेगी हो से अने एकदम पीक प्रेशर जनरेट थेगी हो से टीडीशी पर आवो त्यार है तो आटलो जे टाइम छे तेने अने इगनीशन लेगना कारणे जा टॉप डेट सेंटर नी 40 ती 20 दीगरी पेला स्पार्किंग करी देवा मां आवे छे तो आपड़े जे वाल्व टाइमिंग डायग्राम हा तो एसा एंजिन पैट्रोल एंजिन मांटेना स्पार्क इगनीशन एंजिन मांटेना ठीयरेटि मांटे स्कैवेंजिंग नो यूज करवा मांटे बची इगनीशन लेग जे छे तेनी इफेक्ट मेडवा मांटे आपड़े जे छे पोताना वाल्व क्या तो टीडीसी पहला ओपन करिये छे अथ्वा टीडीसी पहला टीडीसी पछी ओपन करिये छे नितो टीडीसी बीडीस आज बद्दू एक जम मा पूछाएचे स्केवेंजिंग विंस के बनने वाल्व किटला डिगरी माटे ओपन रहेचे 30-25 डिगरी माटे बनने वाल्व एक की साथे ओपन रहेचे आप उचाएचे जनरली एक्जाम मा सो थैंक यू सो मच पर वाचिं दिस वीडियो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब माई चैनल सिन्हाल्स अकेटमी ओप यू एंजोई दिस वीडियो सुपबाई सिया एंटेक केर